सभी बच्चों को जये सु बच्चों इन चित्रों पर द्रिष्टी दालिए ये मानव जीवन की वृध्धी और विकास के विभिन्न चर्णों को दर्शाते हैं हम अपनी प्रतिभाओं और परस्पर संबंधों को बढ़ाते हुए शारीरिक, बौधिक, नैतिक और आध्यात्मिक रूप से विक्सित होते हैं अतह, माता-पिता, भाई-बहन, दोस्त, गुरुजन, पुरोहित, धर्म भाई-बहन तथा हमारे पुज्य बुजुर्ग जन हमारे विकास में हमारा सहियोग करते हैं क्यूंकि वे हमें प्यार करते हैं इन सबसे बढ़कर एक और व्यक्ति है, जो हमें सबसे अधिक प्यार करता है और हमारे समग्र विकास में मदद करता है वह व्यक्ति है ईश्वर माता की कोक में गर्मधारन के समय से ही ईश्वर सदा हमारे साथ है वह सत्यमार्ग की ओर हमारी अगुवाई करता है दुखों में हमें सांत्वना देता है। ईश्वर के साथ हमारा अटूर्ट संबंध है और यह सदा बना रहता है। जीवन की परिपूर्णता प्राप्त करने तथा अन्वरत विकास की और उन्मुक होने के लिए ईश्वर ने हमें अनेक विशेश वर्दान दिये है। ईश्वर प्रदत इनिक रुपादानों को संसकार कहते हैं। आज हम संसकार के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। सर्वप्रथम हम बप्तिस्मा संसकार के बारे में जानकारी ग्रहन करेंगे। संसकार प्रभु येसु द्वारा मानव को प्रदत सर्वोत्तम उपहार है आकाश में काले बादल वर्षा होने के चिन्न है किन्तु काले बादल वर्षा के चिन्न ही नहीं, परंतु अपने अंदर वर्षा भी लिये रहते हैं इसी तरह संसकार भी मात्र ईश्क्रिपा के चिन नहीं नहीं बल्कि अपने अंदर ईश्क्रिपा को भी लिये रहते हैं प्रभु येशु ने साथ संसकारों की स्थापना की है जिससे हम ईश्प्रेम और उसके साथ संबंध में जिये और उसमें विकास करें ये संस्कार इस प्रकार है सनान अथ्वा बप्टिस्मा संस्कार द्रिडिकरन संस्कार पवित्र यूक्रिस्तिय अथ्वा परंप्रसाथ संस्कार पाप्स्विकार संस्कार रोगी विलेपन संस्कार पुरोहिता भीशेक संस्कार और विवा संस्कार संसकार सामुदाइक समारों है ईश्वर मनुष्य को मात्र एक व्यक्ति के रूप में ही नहीं बलकि संपूर्ण समुदाइक को मुक्ति देना चाहता है इसलिए उसने संसकारों के अनुष्ठानों को सामुदाइक समारों का रूप दिया संसकारों के समारों में ईश्वर की प्रजा एक परिवार के रूप में एकत्र होती है संसकारों के समारों को वे एक समुदाय के रूप में मनाते हैं संसकारों के समारों उन्हें एक समुदाय के रूप में जीने और बढ़ने में सहायक बनते हैं संसकार, प्रेम, एक्ता, उदार्ता और न्याय, आदिक क्रिस्तिय मुल्यों के अनुरूप जीने तथा उन मुल्यों के आधार पर एक सम्रुद्ध समाज के निर्मान में ईश्प्रजा की सहायता करते हैं इसलिए प्रतियक संसकार एक सामुदाइक समारो होता है जल सनान संसकार का आवश्यक तत्व है इसका हमारे जीवन में भी बड़ा महत्व है हम पीने के लिए, शुद्धी के लिए और अन्य दैनिक कारियों में इसका प्रयोग करते हैं जीवजन्तु और वनस्पति के लिए भी जल अत्यन्त आवश्यक है सृष्टी के आरंब से ही जल जीवन का स्तरोत रहा है इश्वर ने अपने मुक्ति विधान में जल को अपनी कृपाओं तथा नवजीवन का एक प्रभावशाली प्रतीक बनाया है योहन बप्तिस्ता यूदा प्रदेश के रेगिस्तान में निवास करते थे उन्होंने लोगों को पश्यताप की शिक्षा दी उनके पश्यताप के चिन्न के रूप में वे उन्हें यर्दन नदी में बप्तिस्मा देते थे प्रभु येसु ने भी योहन बप्तिस्ता से बप्तिस्मा ग्रहन किया बप्तिस्मा में पवित्रा आत्मा के वर्दान प्राप्त कर प्रभु येसु ने अपना मिशन स्विकार किया और संपूर्ण फिलिस्तिन देश में लोगों के बीज अपना सेवाकार्य संपादित किया प्रभु येसु ने अपने पुन्रुथान के बाद अपने शिश्यों को यह आदेश दिया तुम लोग जाकर सब राष्ट्रों को शिश्य बनाओ और उन्हें पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर बप्तिस्मा दो प्रभु येसु के आदेश अनुसार शिश्य निकल पड़े और उन्होंने संसार के कोने कोने में जाकर सू समाचार का प्रचार किया जिन्होंने प्रभु येसु में विश्वास किया प्रेरितों ने उन लोगों को स्नान संसकार दिया प्रेरितिक परंपरा के अनुसार आज भी कलीसिया विश्वासियों को स्नान संसकार देती आ रही है स्नान संसकार के समय पुरोहित स्नान संसकार लेने वाले व्यक्ति के सर पर पानी उंडेलते हुए उसका नाम लेकर इन शब्दों का उच्चारन करते हैं मैं तुमको पिता, पुत्र और पवित्रात्मा के नाम में बब्तिस्मा देता हूँ स्नान संसकार के फल स्नान संसकार द्वारा पिता, पुत्र और पवित्रात्मा ईश्वर हमें निवास करने आते हैं और हम उनमें निवास करते हैं, हम में इश्वर की उपस्त थी इश्क रुपा का जीवन कहलाती है हम प्रभु येसु मसिय के पास का रहस्य में भाग लेते हैं, इस तरह हम पाप के लिए मर जाते हैं और पवित्रा आत्मा में नए जीवन के लिए जी उठते हैं हमारे सारे पाप, आदी पाप, एवं, व्यक्तिगत पाप साथी पापों से संबंदित सारे डंड भी शमा हो जाते हैं हम इश्वर की संतान बन जाते हैं और इश्वर को अब्बा कहकर पुकारने लगते हैं हम पवित्रा आत्मा के मंदिर बन जाते हैं हम प्रभू येसु मसिय के आध्यात्मिक शरीर अर्थात कलिसिया के सदस्य बन जाते हैं, हम प्रभू येसु मसिय के सामान्य याजकिय कारियों में सहभागी होते हैं, स्नान संस्कार के रूप में हम में एक अमिट आत्मिक छाप लग जाती है जो या इंगित करती है कि हम इश्वर के है हम प्रभु येसु मसिय के त्रिविद के कारियों में भाग लेते है स्नान संस्कार हम सबको एक ही पिता इश्वर की संतान बना देता है इसलिए हम सबको अधिकार है कि हम पिताईश्वर को अपना पिता कहे इस तरह स्नान संसकार क्रिस्तिय जीवन का मूल आधार है केवल वेव्यक्ति ही अन्य संसकार ले सकते हैं जिन्होंने पहले स्नान संसकार लिया हो स्नान संसकार क्रिस्तिय जीवन का शुभारम है वह हमें आमंत्रित करता है कि हम क्रिस्ट के साक्षी बने जैसा कि प्रारंबिक क्रिस्तिय, कलीसिया और समाज में किया करते थे बच्चो, स्नान संसकार द्वारा हम क्रिस्ट से सयुक्त हो गए है इसलिए हमें क्रिस्ट के समान जीवन बिताना चाहिए धन्यवाद इश्वर की असीन क्रिपा और शांती आपको प्राप्थ हो कि इश्वर की अन्यवाद कि अन्यवाद क्यों में आपको शांता सेखें कि अन्यवाद कि अन्यवाद झाल झाल